Hello good morning, welcome to the coaching Abhishek coaching service YouTube channel. और आइए आपको इस मैथमेटिक्स की क्लास में दुनिया की सबसे बेहतरीन मैथमेटिक्स की क्लास आप देख रहे हैं abhishek coaching services YouTube channel पे। इस वीडियो को लाइक कीजिए, आगे बढ़िए और आप इस वीडियो को पूरा देखने के बाद percentage मैथमेटिक्स अच्छी तरह से सीख सकते हैं। कोई भी आपको डाउट नहीं रहने वाला है, बिल्कुल जीरो से जीरो सिखाएंगे, बिल्कुल एक जीरो से जीरो लेवल स्टूडेंट भी आसानी से सीखेगा। जितने सारी चीज़ आपको बताएंगे, अगर वो क्वेश्चन में पहली बार यूज होगा आपके लिए, वो अगर पहली बार होगा तो आपको पूरा बता देंगे। उसके बाद पूरा मैथमेटिक्स में कहीं भी आपको वो चीज़ दोबारा नहीं बताएं। जैसे पूर्णांक कैसे तोड़ा जाता है, द्विघात समीकरण, बीजगणित, अलजेब्रा, जितने सारे चीज़ है पहली बार आपको बताना है, पहली बार आपको सिखाएंगे, उसको सीखने के बाद आप पूरा बना सकते हैं। तो आप पेपर और पेन लेकर बैठिए, आप इस क्वेश्चन को आपको लोग, आप लोग देखिए। ये सब जो क्वेश्चन मैंने लिया है ये सब Master notes से लिया है। Master notes एक ऐसी किताब जिसको मैंने लिखा है, इसको एक जीरो से जीरो लेवल स्टूडेंट भी बिल्कुल आसानी से पढ़ के मैथमेटिक्स को अच्छी तरह से कवर करके कोई भी एग्जाम को निकाल सकता है। तो चलिए इस चैप्टर को शुरू करते हैं। यह है आपका एक्सरसाइज वन, मैथमेटिक्स का एक्सरसाइज वन, और जो कि percentage चैप्टर आपको आ रहा है। परसेंट के चैप्टर में हम क्या देखें, एक चैलेंज है आप सभी लोगों के लिए और यूट्यूब में जितने सारे coaching है सबके लिए एक चैलेंज है। परसेंट इज इक्वल वन बट्टा हंड्रेड, सिर्फ और सिर्फ इतना चीज़ का यूज करके पूरा मैं percentage चैप्टर को बनाना है। सिर्फ और सिर्फ इतना ही चीज़ का यूज करेंगे हम। परसेंट के सिंबल होता है ना, परसेंट का सिंबल, उस सिंबल का मतलब होता है एक बट्टा एक सौ। सिर्फ और सिर्फ इतना ही चीज़ का यूज करके हम पूरा percentage मैथमेटिक्स को बनाएंगे। आप भी हमारे साथ सीखिए, सीखिए कि कैसे हम लोग इसको बनाते हैं। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, क्या कर रहे हैं हमें, वाट का आठ पूर्णांक एक बट्टा तीन प्रतिशत बराबर डेढ़ सौ है। आपको हमेशा क्या ध्यान रखना है मैथमेटिक्स में, क्वेश्चन को इक्वेशन में कन्वर्ट करना है और इक्वेशन को आंसर में पहुंचाने के लिए आपको क्या करना है, आपको बस लैंग्वेज पे ध्यान देना है। तो आइए इस लैंग्वेज को सीखते हैं। और यहाँ पे सबसे पहले क्या दिया हो, वाट का आठ पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत बराबर क्या होता है, एक बटा यानी एक सौ पचास है। तो सबसे पहले आप इस इसके जगह पे एक्स लिख दीजिएगा। का का मतलब होता है गुना, और आठ पूर्णांक एक बटा तीन का मतलब कितना हुआ, देखिए पूर्णांक कैसे तोड़ा जाता है वो समझ लीजिए। आठ पूर्णांक एक बटा तीन का मतलब क्या होता है वो चीज़ समझ लीजिए, क्योंकि पहली बार है तो आपको समझाना मेरा काम बनता है। देखिए आठ पूर्णांक एक बटा तीन अगर कोई चीज़ है तो इसका मतलब ये होता है आठ प्लस एक बट्टा तीन, आठ त्रिक चौबीस और एक पच्चीस बट्टा तीन, तो इस रूप में इसको तोड़ा जाता है। नॉर्मली लोग आपको क्या सिखाएंगे, आठ को तीन, इसको नीचे से गुना करिए, ऊपर वाला जोड़ दीजिए, तो कितना हुआ एक्स और गुना आठ त्रिक चौबीस एक पच्चीस बट्टा तीन, पच्चीस बट्टा तीन। और मैंने आपको यहाँ पे क्या दिया, परसेंट का ये जो सिंबल है, इस सिंबल का मतलब क्या होता है, एक बट्टा एक सौ। तो चूंकि ये जो है गुना के रूप में है इसलिए यहाँ पे लिखेंगे गुना एक बट्टा एक सौ, उसके बाद क्या है, बराबर एक सौ पचास। ये आपका इक्वेशन क्रिएट हो गया। बस आप इस इक्वेशन को माइंडली कैलकुलेट कर लिए। माइंडली कैलकुलेट करना आता है, देखिए कैसे होता है माइंडली कैलकुलेट। माइंडली कैलकुलेशन मतलब ये होता है कि आपको पेपर और पेन का यूज नहीं करना है, दिमाग के अंदर में ही कैलकुलेशन करके आंसर तक पहुंचना है। तो देखिए सबसे पहले क्या कर सकते हैं, पच्चीस चौका एक सौ, चार तिया बारह, बारह को पंद्रह से गुना करें तो एक सौ अस्सी आएगा, एक सौ अस्सी के ऊपर एक जीरो डालेंगे तो अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ आपका ये वाला हो जाएगा आंसर ऑप्शन बी। अगर इसी को कैलकुलेट करेंगे थोड़ा सा तो क्या लिख सकते हैं आप, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौका एक सौ। अब देखिए चार तिया बारह, एक्स बराबर बारह गुना यहाँ पे कितना है एक सौ पचास, पंद्रह को बारह से गुना करिएगा तो पंद्रह दाएं डेढ़ सौ होता है, पंद्रह दूना तीस, डेढ़ सौ और तीस कितना हो एक सौ अस्सी, उसके ऊपर एक जीरो पड़ जाएगा यानी कि अट्ठारह सौ। ये क्वेश्चन सीख गए आप। बिल्कुल इसी तरह से आपको मतलब कि एक एक परत दर परत खोल के रख देना है और आपको सारा चीज़ माइंडली हो जाएगा, दिमागी रूप से हो जाएगा। हम क्वेश्चन को अगर बनाना चाहेंगे तो यहीं पे हम इसको माइंडली सॉल्व करके अठारह सौ इसका आंसर हम निकाल सकते थे। तो बस आपको यही सब चीज़ें सीखनी है और इसको सीखना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप हमारे क्लास में ये सब चीज़ सीख सकते हैं, बिल्कुल ईजिली सीख सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर एक का ही दूसरा रिपीटेशन है। बस आप यहाँ पे क्या करें, वाट की जगह पे एक्स डाल दिए, सोलह तिया अड़तालीस दो पचास बट्टा तीन, ठीक है। इसको एक बार फिर से हम लिखते हैं यहाँ पे एक्स गुना पचास बट्टा तीन होगा ना, सोलह तिया अड़तालीस दो पचास बट्टा तीन, पचास अब बट्टा में तीन। अब परसेंट के सिंबल की जगह पे एक बट्टा एक सौ रखेंगे और बराबर के रूप में यहाँ पे कितना है डेढ़ सौ है, इसी क्वेश्चन में भी डेढ़ सौ ही। अब इसको माइंडली सॉल्व करिए तो कितना आता है, पचास दूना एक सौ, तीन दूना छः, पंद्रह छक्का नब्बे, यानी कि नौ सौ आपका होगा आंसर, बिल्कुल ईजिली। तो ये सब चीज़ आप कैसे निकाल पाएगा, बिल्कुल जब आप क्वेश्चन को बनाइएगा बिल्कुल जीरो से सीखिएगा, परत दर परत बिल्कुल उल्टा के देख लीजिए कि कैस-, कैसे इसको करना है। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था percentage का। बहुत सारे लोगों का ये सवाल रहता है कि ये तो बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन आप करवा रहे हैं, जब हार्ड क्वेश्चन कैसे करेंगे। तो आप इस चैप्टर बिल्कुल इस वीडियो में बने रहिए, आपको टोटल 124 क्वेश्चन करवाएंगे इस वीडियो में। तो 124 क्वेश्चन में जितने भी सारे टाइप के क्वेश्चन होंगे, कितने भी भारी से भारी क्वेश्चन क्यों ना होंगे, सब का सब आपको बिल्कुल सॉल्व होगा। तो देख लीजिए पूरा का पूरा जरूर से जरूर। अगला जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन कुछ इस तरह से है। चलिए पहले इसको हम डिलीट करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में क्या कर रहा है, 25% बराबर है। अब देखिए हमेशा आपको क्या रहता है एक चीज़ टेंशन कि क्वेश्चन आखिर बनाएंगे कैसे, क्वेश्चन को आपको बनाना कैसे है। तो आप हमारा बात एक बार ध्यान रखिए, कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेश्चन रहे, उसको इक्वेशन के रूप में लिखना बहुत ज़रूरी है। इक्वेशन किसको किसको समझ में नहीं आता है, इक्वेशन का मतलब क्या होता है, दो मतलब दो ग्रुप के बीच में बराबर का सिंबल का आ जाना, वही होता है इक्वेशन। जैसे कि ए प्लस सी बराबर डी माइनस बी। तो यहाँ पे जो है बराबर का सिंबल है ना, इसी को बोलते हैं इक्वेशन, या फिर ये पूरे को बोलते हैं, पूरे को बोलते हैं इक्वेशन या फिर समीकरण। आपको प्रत्येक क्वेश्चन में से एक समीकरण क्रिएट करना है। यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, यहाँ पे पहले से यहाँ पे एक समीकरण बनाया हुआ है, इक्वेशन बनाया हुआ है, बस यहाँ पे x का वैल्यू डाल करके हमको आंसर निकालना था। इस क्वेश्चन में भी समीकरण पहले से बना हुआ है, लेकिन इस क्वेश्चन में समीकरण नहीं बना हुआ है। या फिर कोई भी क्वेश्चन आप लैंग्वेज के रूप में आप आगे बढ़िएगा, जब इसमें हम आगे बढ़ेंगे, जब हम लोग इस सब में देखिए आगे बढ़ेंगे तो ये सब में कोई भी समीकरण नहीं बना हुआ है, हमको उसको बनाना पड़ेगा। तो वही आइए हम इसको सीखते चलते हैं। और कोई भी स्टूडेंट इस क्लास को मिस मत करिएगा, क्योंकि हम बिल्कुल फ्री में यूट्यूब पे आपके लिए क्लास लेकर के आए हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या है कि हम एक इक्वेशन क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, पच्चीस प्रतिशत बराबर है, पच्चीस परसेंट किसके बराबर है, तो हम मान लेते हैं क्या पच्चीस परसेंट जो है ना वो एक्स के बराबर है। ये देखिए पच्चीस अब प्रतिशत, अब देखिए आपको हम क्या सिखाएं, परसेंट का जहाँ पे भी सिंबल रहे, परसेंट के सिंबल की जगह आपको एक बट्टा एक सौ यूज कर लेना है। आपको क्या यूज करना है, एक बट्टा एक सौ आपको यूज कर लेना हमेशा। परसेंट के सिंबल की जगह पे हमेशा आपको एक बट्टा एक सौ यूज करना है। तो क्या लिखेंगे, पच्चीस, अब परसेंट का जो सिंबल है इसके जगह पे एक बट्टा एक सौ और बराबर कितना, पच्चीस परसेंट बराबर किसके बराबर है, तो हम मान लेते हैं एक्स के बराबर है। चलिए एक्स हो गया हमारा आंसर। अब पच्चीस चौका एक सौ यानी एक बट्टा चार, एक बट्टा चार आ गया। जबकि आपका ऑप्शन देखिए, आपका ऑप्शन जो है ना पॉइंट में है, दशमलव में है। अब इसको दशमलव में बदलना है तो पहली बार आप इस दशमलव का नहीं बनाना चाहते, वैसे आपको जब डेसी, डेसिमल चैप्टर पढ़ाएंगे मैथ टूल्स के अंदर में तो आपको दशमलव के बारे में सब कुछ पढ़ाएंगे, लेकिन ये पहली बार है बट्टा वाला बहुत सारे स्टूडेंट को दशमलव नहीं आता होगा, तो उसको हम आप लोगों को सिखाते हैं। देखिए सबसे पहले क्या करते हैं, एक में हम देते हैं चार से भाग नहीं लगेगा तो लिखेंगे जीरो, उसके बाद एक पॉइंट डालेंगे, पॉइंट का मतलब होता है दशमलव, यानी कि दस से गुना करना है, दस इसके ऊपर एक जीरो लग जाएगी, दस हो गया, चार दूना आठ, फिर बच जाएगा दो, फिर जीरो डालेंगे तो चार पंचे बीस, यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव। अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आए तो आप अपने आसपास के किसी भी से, किसी से भी पूछ सकते हैं, या फिर, फिर भी नहीं समझ में आए तो आप कमेंट में लिख दीजिए क्वेश्चन नंबर तीन समझ में नहीं आई। चलिए अभी थोड़ा सा हम बिल्कुल स्लो चल रहे हैं, एक एक चीज़ को मतलब बता, बताते चल रहे हैं, क्योंकि ये भी आपको बताना पड़ रहा है, पूर्णांक वाला निकालना भी बना, बताना पड़ रहा है, क्योंकि पहली बार है, इसलिए आप लोग बिल्कुल वीडियो में बने रहिए। पूरा का पूरा चैप्टर हम आपको सिखा के ही जाएंगे, ये हम बिल्कुल आपसे वादा करते हैं, हंड्रेड परसेंट आप इस चैप्टर को बिल्कुल सीख जाएगा, कहीं पर भी मत जाइए। बिल्कुल इस देखिए जीरो पॉइंट टू फाइव आपका हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। आप ऐसा मत सोचिए कि आसान है भारी, ऐसा कुछ नहीं, ये सब क्वेश्चन आसान क्वेश्चन है, यहीं से आप कॉन्सेप्ट सीखते हैं, यहीं से आपको सब कुछ समझ में आता है कि कैसे कोई भी क्वेश्चन दिमाग में आता है। आप इसके बाद बहुत भारी भारी क्वेश्चन है, आपको एक बार में देख के ही लगे कि यार बनेगा नहीं, जबकि ये सब क्वेश्चन जिस तरह से बना रहे हैं बिल्कुल इतना ही आसानी से आगे जो भी क्वेश्चन आएगा आपको, आप सब देख लीजिए यहाँ पे कौन कौन से टाइप के क्वेश्चन होगा। देखिए कितने सारे क्वेश्चन हमने यहाँ पे लिखा है, 124 क्वेश्चन टोटल है। बहुत बहुत ये सब टाइप का क्वेश्चन है, ये सबको बिल्कुल मुँह जवानी बना दीजिएगा। तो पूरा का पूरा वीडियो जरूर देखिए, हम बार बार बोल रहे हैं आपको, दोबारा से आपको हो सकता है आपके पास ये वीडियो नहीं आ पाए किसी वजह से, तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देख लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन तक हो गया था। क्वेश्चन नंबर चार में देखिए क्या है, बारह पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत को किस भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है। बारह पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत, ये क्वेश्चन देखिए, बारह पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत को किस भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है। तो हम मान लेते हैं क्या, बारह पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत को ना एक्स भिन्न के रूप में लिखा जाता है, यानी कि एक्स हमारा वो भिन्न है जो कि हमारा आंसर होगा। तो इससे तो आप इजीली इक्वेशन क्रिएट कर सकते हैं। बारह पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत, देखिए बारह पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत, तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब तो हो गया पच्चीस बट्टा दो। पूर्णांक तोड़ना आपको सिखाए ना, पच्चीस बट्टा दो, बारह दूना चौबीस, एक पच्चीस बट्टा दो, ये हुआ क्या, पच्चीस बट्टा दो प्रतिशत को, प्रतिशत मतलब कि गुना एक सौ, यहाँ पे देखिए पॉइंट का ये गुना के रूप में है एक प्रतिशत, प्रतिशत का मतलब क्या होता है एक बट्टा एक सौ। इसको किस भिन्न के रूप में लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं एक्स के रूप में, इसको हम लिख सकते हैं एक्स के रूप में। ओके ओके चलिए एक्स हमारा आंसर है पच्चीस चौका एक सौ, भिन्न यानी कि फ्रैक्शन के रूप में लिखना है एक बट्टा आठ, एक बट्टा चार दूना आठ हमारा आंसर है। कौन सा आठ, एक बट्टा आठ, ये वाला हमारा आंसर मिल गया। चलिए ठीक है, आप लोग बिल्कुल सीखिए, अगर नहीं सीख रहे हैं तो रिपीट करके देखिए, बिल्कुल यही सब चीज़ आपको एक आगे के प्रश्न में काम आएगा, एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछता है, ये सब का सब क्वेश्चन एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इसलिए एक जीरो लेवल स्टूडेंट को, मतलब कि बहुत सारे ऐसे यूट्यूब पे चैनल मैंने देखा जो कि जीरो लेवल स्टूडेंट को समझ में नहीं आती है, लेकिन आपको हमारा ये जो चैनल है abhishek coaching services सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यह एक जीरो लेवल स्टूडेंट के लिए हमने बनाया है इसको। आगे देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, सैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन एक बटा दो प्रतिशत के बराबर कौन सी भिन्न है। अब अब तो देखिए इस क्वेश्चन को हम नहीं बनाएंगे, आप लोग खुद से बना लीजिए, क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन हम बता चुके हैं। तीन बटा चार को प्रतिशत के रूप में लिखिए। अब देखिए कि अब कोई नॉर्मल पूर्णांक संख्या उसको प्रतिशत रूप में लिखने के लिए अलग अलग ट्रिक आपको बताएंगे सर, आपके जो भी टीचर होंगे, या फिर कोई भिन्न संख्या है उसको प्रतिशत रूप में बदलने के लिए एक सौ से गुना करिए या फिर एक बटा एक सौ से गुना करिए, आप कंफ्यूज हो जाइए हो जाइएगा। इसलिए हम इस कन्फ्यूजन को रहने ही नहीं देते हैं। हम सीधे क्या मानते हैं, तीन बट्टा चार को प्रतिशत रूप में लिखना है ना, तो हम मान लेते हैं तीन बट्टा चार जो है ना वो एक्स प्रतिशत के बराबर है, सीधा सी बात है। तो तीन बट्टा चार जो है ना वो एक्स परसेंट के बराबर है, तो तीन बट्टा चार बराबर एक्स प्रतिशत। अब प्रतिशत के सिंबल का मतलब क्या होता है, एक बट्टा एक सौ। तो अब यहाँ से निकाल दीजिए, तो चार से देखिए नीचे से नीचे कर चार एकम चार और पच्चीस चौका पच्चीस चौका एक सौ। तो देखिए एक्स बराबर पच्चीस तिया पचहत्तर, एक्स बराबर कितना हो गया पचहत्तर प्रतिशत, तो आपका आंसर हो गया। तो आपको ये कुछ भी नहीं देखना है कि गुना करना है कि भाग देना है, ऐसा कुछ नहीं, बस हम सीधा आंसर ही मान लेते हैं कि तीन बट्टा चार को प्रतिशत रूप में लिखना है तो तीन बट्टा चार जो है ना एक्स प्रतिशत बराबर तीन बट्टा चार बराबर एक्स प्रतिशत। अब लीजिए एक्स परसेंट के सिंबल की जगह पे एक बट्टा एक सौ डाल दिए, हमारा आंसर तैयार है। तो चलिए यही रहा। उसका देखिए भिन्न, ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन दोनों बिल्कुल सेम है, इसलिए इस क्वेश्चन को हम नहीं बना रहे, आप खुद से बना लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन बिल्कुल इजी है, चौंतीस रुपये का पंद्रह प्रतिशत क्या होगा। बिल्कुल एक percentage का बिल्कुल एक सिंपल सा चीज़ है। क्लास फाइव में हम लोग पढ़े थे सरकारी स्कूल में, bihar से हम लोग हैं, सरकारी स्कूल में क्लास फाइव में पढ़ना था percentage चैप्टर। आप लोग भी जाते होंगे तो स्कूल से भाग जाते होंगे। तो देखिए तो हमको उस समय पढ़ने का मिला था चौंतीस रुपये का पंद्रह परसेंट क्या हो, ये ये है percentage का बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन। क्या कहते हैं, चौंतीस रुपया का पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह, अब प्रतिशत के सिंबल का मतलब एक बट्टा एक सौ। जब आपको हम बिल्कुल बच्चे जैसा सिखाए थे तो आपको क्या बताए थे, परसेंट का सिंबल का मतलब होता है एक बट्टा एक सौ से गुना करिए। अब आप लोग को क्या करना, अब थोड़े से आप लोग बड़े हो गए, क्या बने, थोड़े से बड़े हो गए। अब आप लोग पोलियो का दवाई पीना छोड़ दिए हैं, आपकी उम्र पाँच साल हो गई है। तो अब लोग क्या परसेंट के सिंबल को जगह पे एक बट्टा एक सौ यूज नहीं करके हम डायरेक्टली यहाँ पे पंद्रह बट्टा एक सौ लिखेंगे, ठीक है, पंद्रह बट्टा एक सौ लिखेंगे। बतवा तो वही है ना, पंद्रह बट्टा एक सौ लिखिए या पंद्रह गुने एक बट्टा एक सौ लिखिए, बात बराबर है। इसलिए चलिए फिलहाल में तो पंद्रह गुने एक बट्टा एक सौ ही रहने देते हैं, आगे से हम लोग यूज कर लेंगे, बट्टा में डायरेक्टली एक सौ डाल देंगे, गुना करने का चक्कर नहीं रहेगा। तो इसका बस कैलकुलेशन करके निकाल दीजिए। तो देखिए ये पाँच से कटेगा, पाँच तिया पंद्रह, अब बीस पंचे एक सौ। अब ये दो से कटेगा तो सत्रह दूना चौंतीस और दस दूना बीस, तो सत्रह तिया इक्यावन बट्टा दस, इक्यावन बट्टा दस, इक्यावन बट्टा दस का मतलब क्या हुआ, पाँच दशमलव एक, पाँच दशमलव एक कहाँ पे है, ये आपका हो गया आंसर, ठीक है। चलिए हम आपको बता रहे हैं अगला क्वेश्चन देखिए, 450 का 30 प्रतिशत कितना है। ये सब क्वेश्चन जो है ना बिल्कुल मुंहजबानी बनेगा। देखिए क्या, 450 को 30 से गुना करके बट्टा में एक सौ, एक सौ से भाग देना है, तो 45 को 3 से गुना कितना होगा, पचास तिया डेढ़ सौ, पैंतालीस तिया एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस हो गया आपका आंसर, मुंहजबानी निकल गया। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और ये क्वेश्चन नंबर 10 पे पहुंच गए। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 हो गया, अब आगे क्वेश्चन नंबर 10 पे आ जाइए। क्या कहते हैं यहाँ पे, 348 का छियासठ पूर्णांक दो बट्टा तीन प्रतिशत कितना होगा। बिल्कुल कुछ नहीं करना है इस क्वेश्चन में, 348 गुना तीन सौ अड़तालीस गुना छियासठ पूर्णांक दो बट्टा तीन का मतलब क्या हुआ, छियासठ तिया एक सौ अंठानवे और प्लस दो यानी कि दो सौ बट्टा तीन, तीन सौ अड़तालीस का दो सौ, दो सौ अब बट्टा में तीन, आप परसेंट के सिंबल का मतलब क्या होगा, एक बट्टा एक सौ, एक बट्टा एक सौ। हम यहाँ पे बट्टा में डायरेक्टली एक सौ नहीं लिखे रहे हैं क्योंकि तीन के साथ में लिखना थोड़ा कंफ्यूज करेगा आपको, अभी स्टार्टिंग है इसलिए। अब बराबर में क्या, चलिए बराबर में हमारा आंसर होगा बराबर व्हाट. इसको बस आप लोग कैलकुलेट कर ले। देखिए दो सौ में दो, दो, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा। अब देखिए ये तीन से कटेगा, आठ चार बारह तीन पंद्रह, तीन से तीन एकम तीन और तीन एकम तीन और तीन छः अठारह, एक सौ सोलह गुना दो, एक सौ सोलह दूना दो सौ बत्तीस, दो सौ बत्तीस आपका ये वाला आंसर। चलिए ठीक है, कैलकुलेट करना बिल्कुल ईजी है, आप लोग इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। अब आगे देखिए अगला क्वेश्चन है चार सौ अठारह का पाँच सौ बहत्तर क्या होगा। देखिए चार सौ अठारह का पाँच दशमलव सात दो प्रतिशत क्या होगा, इस क्वेश्चन का आपको हम बिल्कुल समझा देते हैं सिर्फ और सिर्फ। देखिए चार सौ अठारह का यहीं पे लिख देते हैं, का के मतलब क्या होता है गुना करना। अब पाँच दशमलव सात दो है तो दशमलव को हटा करके बट्टा में एक सौ डाल दीजिए। देखिए चलिए चार सौ अठारह गुना और पाँच दशमलव सात दो है, पाँच दशमलव सात दो है तो दशमलव को हटा दीजिए, दशमलव को उड़ा दीजिए, अब बट्टा में एक सौ डाल दीजिए। ठीक है, दशमलव का मनता नहीं है यहाँ पे, अभी थोड़ा सा दिक्कत है, चलिए मिटा, मिटाने में थोड़ा दिक्कत हो जाएगा। चलिए ठीक है, तो पाँच सौ बहत्तर बट्टा एक सौ, अब परसेंट के सिंबल का मतलब क्या होता है एक बट्टा एक सौ। लीजिए इसको आप कैलकुलेट करिए, आपका आंसर आ जाएगा। इसमें क्या करना है आपको, यहाँ पे कैलकुलेशन तो यूज करना अलाउ होता नहीं है, तो आप इसको आपस में कटाइए मत, चार सौ अठारह को पाँच सौ बहत्तर से डायरेक्टली आप गुना कर लीजिए तो आपको क्या आएगा two three nine zero nine six इतना आपको आ जाएगा। बट्टा में कितना है, एक पर चार जीरो है, तो एक दो तीन चार यहाँ पे आप पॉइंट डाल देंगे तो ये आपका मिल जाएगा आंसर। ठीक है, अगर आपको एग्जाम में टाइम मिले तो इतना तो कर ही सकते गुना, बिल्कुल सिंपल सा गुना करना है, कोई भी ट्रिक वगैरह मत यूज करिएगा। ठीक है, आगे के क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, पैंतीस का साठ प्रतिशत चार सौ का कितना परसेंट। अब यहाँ से क्वेश्चन थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा आपको दमदार मिल रहा है, अब थोड़ा सा क्वेश्चन में थोड़ा सा लेवल इसका बढ़ रहा है, लेकिन लेवल चाहे कितना ही बढ़ जाए, परसेंट का जो रूल है, परसेंट के सिंबल को आपको क्या मानना है, एक बट्टा एक सौ, वही चीज़ का यूज करेंगे जितने सारे क्वेश्चन होंगे सबको बनाने में। तो आगे देखिए पैंतीस का साठ प्रतिशत, सबसे पहले देखिए पैंतीस का साठ परसेंट चार सौ का कितना परसेंट है। आपको हमेशा क्या करना है, क्वेश्चन में से हमेशा इक्वेशन क्रिएट करना है, क्वेश्चन में से हमेशा क्या एक समीकरण क्रिएट करना है। क्वेश्चन जैसा शुरू किया वैसे ही आपको लिख लेना है। पैंतीस का साठ प्रतिशत, तो यहाँ पर लिखिए पैंतीस का साठ प्रतिशत, तो साठ बट्टा एक सौ, पैंतीस का साठ परसेंट लिख दिए।
पैंतीस का साठ प्रतिशत चार सौ का कितना परसेंट है, तो ऐसे लिखिए पैंतीस का साठ परसेंट जो है ना वो चार सौ का एक्स परसेंट है, चार सौ का एक्स परसेंट है। आपको मिल गया आंसर। पैंतीस का जो साठ परसेंट है वो चार सौ का एक्स परसेंट के बराबर है, तो पैंतीस का साठ परसेंट जो है वो चार सौ के एक्स अब प्रतिशत के बराबर है। तो अब इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, एक सौ से एक सौ ये कट गया, और एक जीरो से एक जीरो कटा, अब यहाँ पे चालीस यहाँ पैंतीस है, तो देखिए दो से कटेगा, दो तिया छः, दो से यहाँ पर आएगा बीस, अब ये पाँच से कटेगा, पाँच सौ पैंतीस, अब पाँच चौक बीस, तो x बराबर इक्कीस बट्टा चार। आंसर आपको किसमें दिया है, चलिए पूर्णांक में है। अब देखिए ये है भिन्न के रूप में, तो चार पंचे बीस, अब बीस एक इक्कीस, एक बट्टा चार, पाँच पूर्णांक एक बट्टा चार हो गया आपका आंसर ये वाली। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जिस भी स्टूडेंट को समझ में नहीं आ रही होगी तो वो दोबारा से देख सकते हैं इस वीडियो को, बिल्कुल आप स्लो करके भी वीडियो देख सकते हैं ताकि समझ में आ जाए सब कुछ। अगला जो क्वेश्चन है वो देख ले कुछ इस तरह से है। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न में से कौन सा चार सौ अड़सठ का तेईस परसेंट के बराबर है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, इसलिए इसको आप लोग खुद से बना लीजिए। जिस जिस क्वेश्चन में हमको लगेगा कि बहुत आसान है वो आपको खुद से बनाना पड़ेगा। आगे देखते हैं, पाँच सौ रुपये का बीस प्रतिशत का पंद्रह परसेंट का दस परसेंट क्या होगा। चाहे किसी भी क्वेश्चन में दो गो दे परसेंट, तीन गो दे, पाँच गो दे, दस गो दे, उससे कोई मतलब नहीं है। जैसा दिया हुआ है वैसे हम बना देंगे, जैसी करनी वैसी भरनी। पाँच सौ रुपये का बीस परसेंट तो क्या लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे पाँच सौ का बीस परसेंट मतलब बीस बट्टा एक सौ। इसको आप ई, मतलब कि इजी वे में भी लिख सकते हैं। इसको देखिए आप लोग इजी वे में भी लिख सकते हैं। देखिए पाँच सौ का बीस परसेंट का पंद्रह परसेंट का दस परसेंट क्या होगा, तो पाँच सौ गुने बीस बट्टा एक सौ होता है ना, तो एक बट्टा पाँच लिखेंगे। इतना कैलकुलेशन तो आपको कर लीजिए बिल्कुल माइंड लीजिए। पाँच सौ का तो पाँच सौ का अब बीस परसेंट है तो बीस बट्टा एक सौ, तो बीस बट्टा एक सौ मतलब बीस पंचे एक सौ, एक बट्टा पाँच। और पर, का पंद्रह, फिर से का पंद्रह परसेंट, का मतलब गुना होता है, अब पंद्रह परसेंट तो पंद्रह बट्टा एक सौ काटिएगा पाँच से तो पाँच तिया पंद्रह, अब बीस पंचे एक सौ, तो तीन बट्टा बीस आ जाएगा, तीन बट्टा बीस आ जाएगा। उसका फिर क्या दस परसेंट का दस परसेंट फिर से गुना, अब दस बट्टा एक सौ मतलब क्या हुआ एक बट्टा दस। अब देखिए अब यहाँ पे लिख करके कटाते उससे अच्छा है कि उतना उतना चीज़ तो माइंड में कटा लिए, कुछ ना कुछ टाइम तो बचा ही लिए ना, अब वही करना है। इसको बस आप लोग कैलकुलेट कर लीजिए, ठीक है। दो जीरो से दो जीरो कट गया और पाँच से पाँच कट गया। अब ऊपर क्या तीन बट्टा दो, तीन बट्टा दो का मतलब क्या होता है एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच, ये आपका आंसर, ठीक है।
आगे का क्वेश्चन देखिए, 2000 का पाँच परसेंट का पाँच परसेंट क्या होगा? बिल्कुल सेम इसके जैसा है, इसलिए इसको आप खुद से बना लीजिए, इसको हम नहीं बनाएंगे। आगे क्वेश्चन है 1500 का वाट परसेंट प्लस पचास बराबर पाँच सौ। इस क्वेश्चन को हम बनाएंगे बिल्कुल ज़रूर। अब देखिए कहाँ पे, जहाँ पे भी वाट रहेगा ना उसको मान लेंगे एक्स है, वहाँ पे आंसर, उसका आंसर क्या है, एक्स है। तो पाँच सौ, पंद्रह सौ का एक्स प्रतिशत, एक्स, एक्स यहाँ पे मान लेंगे, आ, प्लस पचास बराबर पाँच सौ, तो ठीक है, ऐसे लिखिए पंद्रह सौ का एक्स प्रतिशत प्लस पाँच सौ प्लस पचास बराबर पाँच सौ, ठीक है। तो अब देखिए पचास जो इधर प्लस में है उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा साढ़े चार सौ। पंद्रह सौ का एक्स परसेंट बराबर साढ़े चार सौ, ठीक है। तो पंद्रह सौ का एक्स प्रतिशत बराबर चार सौ पचास, इतना आप माइंडली भी लिख सकते हैं। चलिए ऊपर वाला नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट करते हैं, इससे ये कट गया, पंद्रह तिया पैंतालीस, तो बच गया कितना, एक्स बराबर तीस। ये हो गया आपका आंसर, बिल्कुल सिंपल सा है। आगे के क्वेश्चन में देखिए आप यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, छियानवे का आठ परसेंट बराबर एक्स का एक बट्टा पच्चीस, तो एक्स का वैल्यू निकालिए। छियानवे का आठ परसेंट, छियानवे का आठ परसेंट बराबर एक्स का एक बट्टा पच्चीस, तो एक्स का वैल्यू निकालिए। बिल्कुल सिंपल सा है, आप यहाँ पे परसेंट के सिंबल की जगह पे एक बट्टा एक सौ डाल करके बना लीजिए, आपका ये क्वेश्चन बिल्कुल बन जाएगा। इतना चीज़ आपको हम सिखा चुके हैं। आगे देखिए चार सौ पचास का सत्ताईस परसेंट माइनस तीन सौ पचहत्तर का एक्स परसेंट बराबर छिहत्तर दशमलव पाँच में व्हाट के स्थान पे क्या आएगा, तो इसको भी बिल्कुल ईजिली बना सकते हैं। चार सौ पचास का इसका कैलकुलेशन थोड़ा सा मुश्किल होगा, इसलिए इसको हम बना देते हैं खुद से ही। आपको कॉन्फिडेंस डेवलप करना है अपने आप में कि कैलकुलेशन भी हम लोग कर सकते हैं इसमें, ठीक है। चलिए कौन सा क्वेश्चन है, ओके, चार सौ पचास का सत्ताईस परसेंट, चार सौ पचास का, चार सौ पचास का सत्ताईस परसेंट यानी कि सत्ताईस बट्टा एक सौ, चार सौ पचास का सत्ताईस परसेंट माइनस तीन सौ पचहत्तर का एक्स परसेंट माइनस तीन सौ पचहत्तर का एक्स प्रतिशत, तीन सौ पचहत्तर का एक्स परसेंट बराबर छिहत्तर दशमलव छिहत्तर दशमलव पाँच हो, तो इसमें से एक्स का वैल्यू आप लोग निकालिए। तो सबसे पहले इसको आपस में कटा सकते हैं, पचास से कटेगा ये, तो देखिए चलिए सबसे पहले एक जीरो से एक जीरो कटा दिए, अब पाँच से कटाइए, पाँच नवा पैंतालीस और पाँच दूना दस, ये कटेगा कैसे, ये भी कटेगा पच्चीस से, पहले पाँच पच्चीस से कटेगा तो पच्चीस से कम पच्चीस और बारह, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस एक सौ पच्चीस, ऊपर पंद्रह और नीचे में चार, छिहत्तर पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, पंद्रह एक्स बट्टा चार। अब देखिए छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और सात अठारह, ये भी कटेगा, कुछ ना कुछ जरूर कटेगा। तो यहाँ पे क्या नौ गुने सत्ताईस, नौ गुने सत्ताईस और पंद्रह गुने सत्ताईस, तो माइनस पंद्रह एक्स बट्टा चार बराबर छिहत्तर दशमलव पाँच माइनस ये कितना हुआ सत्ताईस गुने नौ, नौ सत्ते तिरसठ और नौ दूना अठारह, अठारह छः चौबीस, चौबीस दो सौ तैंतालीस और बट्टा में दो, ठीक है। अब इसको आप लोग कैलकुलेट करके x का वैल्यू निकाल लीजिए, क्योंकि अगर हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो वीडियो थोड़ा लंबा बन जाएगा, आपसे बिल्कुल कैलकुलेट हो पाएगा, बिल्कुल कर लीजिएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। क्वेश्चन में क्यों इस कैलकुलेशन को करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, इससे वीडियो थोड़ा ज़्यादा बन जाएगा। हमको एडिट करने का अभी सामान उपलब्ध नहीं है जिससे हम एडिट करके इसको छोटा कर सकें। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्या करिएगा, बस कुछ नहीं, इस पॉइंट को हटा करके बट्टा में दस डाल दीजिएगा, इसको और छोटा कर लीजिएगा, उसका भिन्न का घटाव कर लीजिएगा, चार को उधर जा गुना कर दीजिएगा, पंद्रह से भाग दे दीजिएगा, माइनस माइनस कटवा दीजिएगा, ठीक है। इतना कर लीजिए, जो भी स्टूडेंट करेगा वो कमेंट में ज़रूर लिखेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन में। क्वेश्चन में क्या कहता है आपका यहाँ पे कि 50 का 860 प्रतिशत अब प्लस 860 का 50 प्रतिशत कितना होगा। देखिए यहाँ पे 50 का 800, इसको देखिए मुँह जबानी कैसे बनाते हैं, 50 का 860 परसेंट और 860 का 50 परसेंट, दोनों में तो बात बिल्कुल बराबर है। यहाँ पे भी 860 का 50 परसेंट कर सकते हैं, इसको रिप्लेस कर, जगह को रिप्लेस करेंगे तो, तो 850 का 860 का 50 परसेंट और 860 का 50 परसेंट कितना होगा, तो दोनों मिला कितना 850 का 100 परसेंट हो गया। तो इसका सीधा आंसर क्या हुआ, आठ सौ आठ सौ साठ ही इसका आंसर हो जाएगा। समझ में आया क्या? 50 का 860 परसेंट और 860 का 50 परसेंट बराबर कितना होगा, 860 ही होगा, क्योंकि 50 परसेंट और 50 परसेंट दोनों मिलके हो गया 100 परसेंट, इसलिए 860 का 100 परसेंट मतलब 860 ही होगा इसका आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं। चार चार सौ का चार परसेंट माइनस आठ सौ का दो परसेंट कितना होगा, इसको देखिए कैसे बनाते हैं। चार सौ का चार परसेंट कितना होगा, मुँह जबानी निकालिए तो चार चौका सोलह, सोलह सौ बट्टा एक सौ यानी कि सोलह। इसका चार सौ का चार परसेंट कितना हुआ? सोलह, सिक्सटीन, यानी कि सोलह माइनस और आठ सौ का दो परसेंट, आठ दूना, इसका भी वैल्यू आठ दूना सोलह, सोलह ही होगा, सोलह अब बराबर जीरो, इसका आंसर क्या हुआ? जीरो। ठीक है, इतना सारा चीज़ के लिए आपको लिखने की भी जरूरत नहीं है, बिल्कुल माइंडली बनाइए। आगे जैसे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन को माइंडली बनाना ज़्यादा शुरू कर लेंगे। अब देखिए नब्बे का कितना प्रतिशत दो सौ चालीस होगा। अब देखिए क्वेश्चन कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है। क्या कहता है क्वेश्चन में कि नब्बे का कितना प्रतिशत दो सौ चालीस होगा, तो नब्बे का एक्स प्रतिशत दो सौ चालीस, कितना जहाँ पे रहे ना, कितना कितनी कब, उसके जगह पे एक्स मान लेंगे। तो नब्बे का एक्स प्रतिशत दो सौ चालीस होगा, तो नब्बे का एक्स प्रतिशत बराबर दो सौ चालीस। अब इसको कटाइए, इससे ये कट गया, तीन से कटेगा, तीन तीन नौ और तीन अट्ठे चौबीस, आठ सौ बट्टा तीन, एक्स बराबर आठ सौ अब बट्टा में तीन। इसको कैलकुलेट करिएगा तो आपका ये वाला जो आंसर है वो आपको मिल जाएगा, दो सौ छियासठ पूर्णांक दो बट्टा तीन आंसर आपको मिल जाएगा बिल्कुल। चलिए इस एपिसोड में बस इतना ही। आगे के वीडियो देखिए, मतलब आगे का जो भी क्वेश्चन है बाईस से लेकर के आगे तैंतालीस तक, वो आपको हम दूसरे वीडियो में बता रहे हैं, थोड़े से एपिसोड की तरह ले रहे हैं, आधे घंटे में बिल्कुल एक एपिसोड कर रहे हैं। तो अब आप लोग बताइए कमेंट करके कि एक जीरो लेवल कोई भी स्टूडेंट है तो अगर हम उसको इस रूप में पढ़ा देंगे तो, तो बिल्कुल सीख जाएगा, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल माइंडली बनाना है। क्वेश्चन में कहीं पे भी कोई फार्मूला कोई ट्रिक यूज नहीं करना बिल्कुल। अब आपको क्वेश्चन में ज़्यादा मज़ा आएगा कब, जब वो उसको लैंग्वेज वाला शुरू कर लेंगे तो। चलिए आप लोग अगले वीडियो का वेट करिए, इस वीडियो को बस इतना ही।